Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी worksheet number nine, six class के बच्चों के लिए है। यहाँ पर लिखा हुआ है जेनरिक वर्कशीट, लेकिन इसमें भी जेनरिक वर्कशीट में भी कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो आपके अलग अलग सब्जेक्ट से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। जो आज का टॉपिक है ये आपका एसएसटी सब्जेक्ट में भी इंक्लूड हो सकता है और आपका साइंस सब्जेक्ट में भी, ठीक है। तो हम इसको साइंस सब्जेक्ट में पढ़ेंगे, ओके। और डेट आज आपकी कौन सी रहेगी? सोलह तारीख, ओके। तो देखो बेटा क्या लिखा हुआ है, अच्छे से समझना, और कोई डाउट आए तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में नीचे भी पूछ सकते हो। तो देखो, सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है, ठीक है। सौरमंडल क्या है बेटा? सौरमंडल हमारा अंतरिक्ष के अंदर है, जहाँ पर क्या है, बीच में सूर्य होता है और उसके चारों तरफ क्या होते हैं, ग्रह चक्कर लगा रहे होते हैं इस तरीके से, ठीक है। कितने ग्रह होते हैं? आठ ग्रह होते हैं। पहले नौ थे, लेकिन अब कितने हो गए? आठ ग्रह हो गए हैं, ठीक है। तो यह बहुत बड़ा है, ठीक है। जो क्या नाम है, सूर्य है, उन सब के बीच में वो बहुत बड़ा होता है, बाकी उससे छोटे होते हैं, इसीलिए हमें बाकी तो दिखाई नहीं देते, हम देखते हैं, लेकिन सूर्य तो हमें दिखाई देता है। एवं अत्यधिक गर्म गैसों से बना, और देखो जब सूर्य निकल जाता है तो हमें धूप लगती है, गर्मी लगती है, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गर्म गैसों से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। इसका खिंचाव बल इससे सौरमंडल को बांधे रखता है, और जो इसका खिंचाव बल होता है इससे क्या होता है, सौरमंडल को बांधे रखता है। जैसे देखो ये बीच में सूर्य है, ठीक है, इसके चारों तरफ क्या है, ये अन्य सौरमंडल के सदस्य हैं, ठीक है, वो ग्रह बोलते हैं उनको हम। तो जो ये ग्रह हैं इन सबको ये जो इसका बल होता है, खिंचाव गुरुत्वाकर्षण बल बोलते हैं जिसको, वो इनको बांधे रखता है, मतलब वो गिरते नहीं है, इसके चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं। जैसे आप एक पत्थर को रस्सी में बांधकर अपने चारों तरफ घुमाओगे तो वो गिरता नहीं है, ठीक है, क्योंकि तुम उस पर क्या कर रहे हो, एक रस्सी से बल लगा रहे हो, ठीक है। लेकिन इस पर जो बल लगता है ये बिना रस्सी के ही अपने आप बल लगा देता है इन पर, ठीक है। जो सूर्य होता है सौरमंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का एकमात्र स्रोत है। जो सौरमंडल है, जैसे आपका एक फैमिली है, फैमिली के अंदर एक फैमिली में कोई मेंबर है, आपके पापा हैं, अगर वो जॉब करते हैं, पैसा लाते हैं, तो जो तुम्हारी इनकम का स्रोत है वो कौन है, तुम्हारे पापा हैं, ठीक है। ऐसे ही उस पूरे सौरमंडल के अंदर जो सूर्य बीच में बैठा हुआ है, यही क्या है, प्रकाश का और ऊष्मा का, यानी कि गर्मी उत्पन्न करने का और प्रकाश का एकमात्र स्रोत है। बाकी से कोई भी ऊर्जा या वो गर्मी या फिर प्रकाश नहीं निकलता, सिर्फ सूर्य की वजह से प्रकाश होता है। हम भी देखते हैं अपने चारों तरफ, जब दिन होता है तो क्यों होता है, क्योंकि सूर्य निकलता है। अगर सूर्य नहीं निकलेगा तो चारों तरफ क्या होगा, अंधेरा होगा, ठीक है। लेकिन हम इसकी अत्यधिक तेज ऊष्मा को महसूस नहीं करते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा ऊष्मा होती है लेकिन हमें वो उतनी महसूस नहीं हो पाती जितनी कि इसके नज़दीक जाने पर होगी, क्योंकि सबसे नज़दीक तारा होने के बावजूद यह हमसे बहुत दूर है। और जो ये सूर्य है बेटा, ये भी क्या एक प्रकार का तारा है, ठीक है। जैसे हमें रात में दिखाई देते तारे, लेकिन वो तो बहुत छोटे दिखाई देते हैं, और ये हमें बहुत बड़ा दिखाई देता है क्योंकि ये हमारे बहुत ज़्यादा नज़दीक है, और बाकी जो तारे होते हैं वो हमसे बहुत ज़्यादा दूर होते हैं, इसलिए हमें वो छोटे छोटे दिखाई देते हैं। जैसे तुम देखोगे जब ट्रेन होती है तो बहुत दूर होती है तो हमें बहुत छोटी सी दिखाई देती है, जैसे जैसे हमारे पास आती है तो उसका साइज़ क्या है, हमें बड़ा बड़ा दिखने लगता है, ठीक है। तो सूर्य पृथ्वी से लगभग क्या है, पंद्रह करोड़ किलोमीटर, पंद्रह किलोमीटर ही कितना ज़्यादा होता है, तो पंद्रह करोड़ किलोमीटर है ये दूर, इसलिए हमें क्या होता है, सूर्य फिर भी हमें बड़ा दिखाई दे रहा है। तो सोचो जो बाकी तारे हैं वो कितने ज़्यादा दूर होंगे, ठीक है। हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं, मतलब कि जो ये पूरा सौरमंडल है जिसके बीच में सूर्य है, इसके पूरे कुल सदस्य कितने, आठ, यानी कि आठ जो ऐसे इस तरीके से उपग्रह क्या होंगे, इसके चारों तरफ चक्कर लगा रहे होंगे, ठीक है। ऐसे करके हमारा ये पूरा सौरमंडल कहलाएगा, वो मैं आपको दिखाऊंगी भी बाद में। सूर्य से दूरी के अनुसार वे कैसे हैं, देखो आठ कौन कौन से सदस्य हैं इनके, जैसे तुम्हारी फैमिली के अंदर तुम्हारा भाई बहन दादा दादी इस तरीके से होते हैं सदस्य, ऐसे ही सौरमंडल परिवार है, जो सौर परिवार है उसमें आठ सदस्य हैं। कौन कौन से, इनकी दूरी के हिसाब से, जो सूर्य है उससे कौन सा कितनी दूरी पर है उस हिसाब से यहाँ पे तुम्हें सीक्वेंस दे रखी है। पहला कौन है, बुध, फिर कौन है, शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, ऐसे ही फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर यूरेनस और फिर नेपच्यून, ठीक है। जैसे मान लो ये क्या नाम है, सूर्य है, ये बुध हो गया, ये शुक्र हो गया, ये पृथ्वी हो गई, ये मंगल हो गया, ये बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून, ठीक है। ये सब क्या करते हैं, इसके चारों तरफ ऐसे चक्कर लगाते हैं, ठीक है। वो आप डायग्राम में देखोगे तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। ऐसे गोल गोल इसके चारों तरफ क्या करते हैं, वो चक्कर लगाते हैं ये। तो पहला कौन है, बुध है, दूसरा शुक्र है, फिर पृथ्वी है, फिर मंगल है, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर यूरेनस और फिर नेपच्यून है, ठीक है। आप ये सीक्वेंस भी याद कर सकते हो। अब देखो तुमसे यहाँ क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित तालिका में पांच ग्रहों के नाम दिए हैं, उन्हें खोज कर लिखें। तो पांच ग्रह जो इसमें दिए गए हैं वो तुम्हें खोज करनी है। अभी आपने पढ़े ऊपर, तो देखो सबसे पहले कहाँ है, ढूंढो यहाँ पर बुध, एक ये मिल गया हमें, दूसरा शुक्र ये मिल गया, तीसरा ये मिल गया मंगल, ठीक है, और चौथा कौन सा है, देखो यहाँ से मिल जाएगा तुम्हें पृथ्वी। ऐसे भी पृथ्वी ढूंढ सकते हो तुम और यहाँ से भी पृथ्वी ढूंढ सकते हो, एक ही बात है, कोई भी एक लगाना है। तो एक दो तीन चार और एक पांचवा कौन सा, शनि, ठीक है। और भी तुम्हें अगर मिलते हैं इसके अंदर छाट सकते हो और लिख सकते हो। अब देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है तुम्हारा, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है सौर परिवार का चित्र बनाइए। तो आप किस तरीके से बनाओगे, आपको अपनी नोटबुक में बनाना है। ये देखो ये आपका क्या है, सौर परिवार। ये आपको गूगल पर सर्च करोगे तो, तो भी मिल जाएगा, ठीक है, अलग-अलग तरीके से। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक प्रकार लेना है, कंपास लेना है, वो सूर्य बनाना है बीच में, ठीक है। फिर उसके चारों तरफ तुम्हें आठ लाइनें खींचनी है इस तरीके से, ठीक है। पहले सर्कल बना लोगे सारे, और फिर तुम्हें उसमें क्या करना है, पहले बुध ये छोटा सा दिखाया है, उसके बाद आपको शुक्र दिखाना है, फिर आपको क्या दिखाना है, पृथ्वी दिखानी है, फिर मंगल दिखाना है, फिर बृहस्पति दिखाना है, फिर शनि दिखाना है, फिर यूरेनस और फिर नेपच्यून। ये सौर परिवार का चित्र है, इस तरीके से आपको ये बनाना है, ठीक है। और भी और अलग तरीके के भी डायग्राम आपको गूगल पर मिल जाएंगे, अगर वो आसान लगे आप तो वो बना लेना, नहीं तो मुझे ये लगा सही, आप इसको आसानी से बना सकते हो। बस आपको पहले प्रकार से ये बनाना है सूर्य, फिर उसके चारों तरफ ऐसे सर्कल, आठ सर्कल बनाने हैं और उन पे आपको फिर ये ऐसे करके छोटे छोटे से ग्रह बनाने हैं और उनके नाम लिख देने हैं, ठीक है। कलरफुल कर देना उनको, कलर के अकॉर्डिंग, जैसा कलर करके दिखाया गया है इसमें उस तरीके का कलर कर देना, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कल्पना कीजिए सूर्य एक दिन न निकले, ऐसे में आपके जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो खुद से सोचो, अगर सूर्य नहीं निकलेगा तो क्या होगा। दो तरीके सोच सकते हो आप इसमें। जैसे तो वर्षा के टाइम पे जब क्या होता है, सूर्य नहीं निकलता सर्दी के समय में, तो हमें चारों तरफ दिखाई तो देता है, बस सूर्य नहीं है तो हमें सर्दी लगती है, गर्मी नहीं लगती, ठीक है। लेकिन अगर सूर्य ना निकले, ये बोला गया है यहाँ पर, बादलों के पीछे छिपे ऐसा नहीं बोला, सूर्य अगर निकलेगा ही नहीं तो रात जैसा टाइम होगा, मतलब अंधेरा होगा चारों तरफ, हमें कुछ दिखाई नहीं देगा, हम अपने कार्य आसानी से नहीं कर पाएंगे, हमें ऊर्जा भी नहीं मिलेगी, ठीक है। तो क्या लिखोगे तुम इसमें, तुम इसमें लिखोगे कि यदि सूर्य एक दिन के लिए नहीं निकलेगा तो उस दिन रात के जैसा अंधेरा रहेगा चारों तरफ और हमें कुछ भी नहीं दिखाई देगा, ठीक है। जिसके कारण क्या होगा, जिसके कारण हम अपने प्रतिदिन के कार्य, रोजाना के कार्य आसानी से नहीं कर पाएंगे, साथ ही पौधे अपना भोजन नहीं बना पाएंगे और हम सबको सूर्य से मिलने वाली ऊर्जा भी नहीं मिल पाएगी। और भी कुछ आपको लिखना तो आप अपने तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आपकी आज की वर्कशीट थी बेटा, उम्मीद करती हूँ आप सभी को अच्छे से समझ आई होगी। बेटा अभी से आप पढ़ते चलोगे तो आगे बड़ी क्लासेस में आपको परेशानी नहीं होगी पढ़ने में। तो अच्छे से हर चीज़ को समझते हुए चलना है, घर पर रहकर भी ये नहीं सोचना है स्कूल में नहीं आए हैं तो हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। आपको घर रहकर भी अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो और कुछ डाउट आए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये आपकी आज की वर्कशीट थी, उम्मीद करती हूँ समझ आ गई होगी। और समझ आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक से जरूर करना। इस वीडियो में इतना ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.